तो गाइज आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे बाईस मई यानी आज की सारी की सारी खबरें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं W W E Hindi gossips.
W H G.
तो गाइज आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं सबसे बड़ी खबर के साथ। तो दोस्तों SmackDown live के अंदर जो मैच होने वाला था Big Cass versus Samoa Joe, वो मैच कैंसिल हो चुका है। इस मैच के कैंसिल होने का सबसे बड़ा कारण माना जा रहा है दोस्तों बिग कैस की इंजरी, जो कि यूरोपियन टूर के दौरान उन्हें आई थी। अब ये मैच होने वाला था दोस्तों money in the bank qualifier और यहां दोस्तों ये कैंसिल हो चुका है। अब कल की स्मैकडाउन में जो फाइट हमें देखने को मिलेगी वो है दोस्तों Jeff Hardy versus Daniel Bryan. इसमें जीतने वाला व्यक्ति दोस्तों अगले हफ्ते की स्मैकडाउन में Samoa Joe से फाइट करेगा और वो होगा दोस्तों एक क्वालिफायर मैच और उसमें जो जीतेगा वो जाएगा मनी इन the bank में। तो दोस्तों ये सबसे बड़ी खबर थी। इस न्यूज की पुष्टि खुद स्मैकडाउन के जनरल मैनेजर यानी पेज ने की है, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। लेकिन अब हम बात कर ले दोस्तों John Cena के रिटर्न की। तो गाइस हाल ही में John Cena ने ई एस पी एन को एक इंटरव्यू दिया जिसके अंदर उन्होंने अपने और डब्ल्यू डब्ल्यू ई के संबंधों के बारे में काफी कुछ कहा। यहाँ John Cena का कहना था कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई हमेशा मेरा होम रहेगा, पर मैं अभी कुछ हटके कर रहा हूं, जिसके चलते मैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई का शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी कि मैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई से बाहर जाके और भी कई चीजें कर पाऊं। लेकिन मैं आपसे वादा करता हूं कि जब भी मुझे समय लगेगा तो मैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर रिटर्न जरूर करूंगा। तो दोस्तों यहां John Cena की बातों से साफ है कि वो अभी तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर वापस नहीं आने वाले, लगभग एक या फिर दो महीने का समय लगेगा दोस्तों, वो हमें दिख सकते हैं यहाँ समर स्लैम के अंदर। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ CM Punk की। तो दोस्तों मैं ये नहीं कहने वाला हूं कि यहाँ C M Punk W W E के अंदर अपनी वापसी करने जा रहे हैं, क्योंकि वो तो काफी ज्यादा मुश्किल है दोस्तों। लेकिन CM Punk हमें एक इंडी शो के दौरान दिख सकते हैं। ये इंडी शो दोस्तों हाल ही में काफी ज्यादा सुर्खियों में है और इसका नाम है ऑल इन। यहाँ दोस्तों ऑल इन जो शो होने वाला है सुर्खियों में क्यों है, क्योंकि यहाँ कोडी रोड्स और यंग बक्स ने पूरे के पूरे शो की सारी की सारी टिकटें सोल्ड आउट कर दी है। इसीलिए दोस्तों ये काफी ज्यादा हाइप हो चुका है रेसलिंग जगत के अंदर। लेकिन दोस्तों मेन खबर ये है कि CM Punk को इस शो की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बैक स्टेज में देखा गया है। अगर ऐसा होता है दोस्तों और शो वाले दिन CM Punk एक हल्की सी झलकी यानी अपीयरेंस भी देते हैं तो दोस्तों इस शो के अंदर चार चांद लग जाएंगे। हालांकि दोस्तों वो इस शो में कंपीट नहीं कर सकते क्योंकि वो अभी भी यू एफ सी के साथ साइंड है। तो दोस्तों आपको ये आज की न्यूज़ वाली वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना मत भूले। आज तक के लिए इतना ही, धन्यवाद, शब्बा खैर।